मालवा निमार का किस्तान मौनसुन की भरपूर महरबानी के बाद भी बरबाद हो रहा है उसकी फसल चोपट नहीं हुई है बलकि बंपर पैदावार ने किसानों को चोपट कर दिया है इस बार इत्ती जबरदस फसल हुई है कि फसल के दाम जमीन पर आगिरे खेतों में माल भरा पड़ा है उन्हें उठाने वाला कोई नहीं अगर धुलाई करें तो उसका भाड़ा दाम से ज्यादा लगेगा इसलिए किसानों ने लहसुन नदी में फैकना शुरू कर दिया है मालवा निमार में इस बार लहसुन की बंपर पैदावार किसानों के लिए मुसीबत बनती जा रही है मंडी में भाव एक रुपे किलो तक दिखाई दे रहा है मालवा निमार लहसुन की पैदावार के लिए पूरे देश में मशूर है लेकिन इस साल किसानों के लिए यही लहसुन घाटे का सोदा साबित हो रहा है मंडियों में बंपर आवक के कारण लहसुन की कीमते गिर चुकी है किसान मजबूर होकर नदियों में लहसुन फैकने के लिए सडकों पर उतर आए हैं ना उनकी मजदूरी निकल रही है और ना मंडी तक लाने का भाड़ा इससे मजबूर होकर उन्हें लहसुन फैकना पड़ रहा है यहां किसान ट्रेक्टरों में भरकर अपनी लागत तक नहीं निकल पा रही और मजदूरों के मजदूरी तो दूर की बात मंडी तक ले जाने का भाड़ा भी किसानों को नहीं मिल पा रहा है मंडी जाकर किसानों का कहना है कि मरने से अच्छा है कि वो इसे सड़क पर फैक दे उनका कहना है कि हम अपनी लागत नहीं निकाल पा रहे और बारिश के मोसम में रखे रखे लैसुन भी हमारा खराब हो चुका है तो सही दा मिलने की फिलाल कोई उमीद नहीं है इसलिए हम मजबूरी में इसे फैक रहे हैं इंदोर जिले के सामेर के किसानों का पुल से लैसुन फैकने का एक वीडियो सामने आने के बाद स्थानिय विधायक और जल संसादन मंत्री तुलसी सिलावट बैक फुट पर नज़र आ रहे हैं वो किसानों से बात करने की बात कह रहे हैं शेत्री असांसच शंकर लालवानी इसके लिए अपनी ही सरकार को दोशी बताते नज़र आए उनका कहना है कि ओपन मार्किट में कीमते बढ़ती गिती रहती है इससे ये स्थिती बनी हुई है लेकिन जिस तरह पिछली बार सरकार ने प्याज और लेसुन को नियूंदम स्मर्थन मुल्या पर खरीदा था उसी तरह इस बार भी लेसुन को मिनिमम स्पोर्ट प्राइस पर खरीदने के लिए हमने सरकार से निवेदन किया है मंडियों में बंपर आवा की वज़े से व्यपारी मनमर्जी से लेसुन के दाम तै कर रही है इससे किसान बहुत परिशान है विपक्षी दल कांग्रेस को सरकार को घेरने का मोका मिल रहा है कॉंग्रेस के परदेश परवक्ता निलाब शुकला ने कहा कि बीजेपी सरकार शुरू से किसानों को गुमरा और भ्रहमित कर रही है ना किसानों को समर्थन मुल्या मिल रहा है और ना ही भवंतर मिल रहा है इसलिए किसान अपनी फसल फैकने पर मजूबूर है सामेर मंतरी तुल्सी सिलावत का इलाका होने के बाबजूद यहां किस्तिती भी विकट बनी हुई है परदेश की सबसे बड़ी देवी अलिहा अहिलयाबाई होकर फल और सबजी मंडी में इन दिनों लहसुन और प्याज की आवग बहुत ज्यादा है जहां लहसुन की रोजाना 1200 से 1500 क्विंटल की आवग देखने को मिल रही है लहसुन का बंपर उत्पादन और निमान कम होने की वज़े से दाम गिर गए है मध्या परदेश से लहसुन गुजरात पंजाब दिल्ली तक सप्लाई होता है लेकिन अभी वहाँ भी डिमान नहीं है हलाकि व्यपारियों को उमीद है कि अक्तूबर के आंत तक कुछ डिमान बढ़ सकती है और हो सकता है कि प्राइजिस में थोड़ा सा सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे